Hi guys, I am Sneha, welcome to my channel Snehaesthetic point. आज के वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ stickers, वो भी बिल्कुल मार्केट जैसी। यार मुझे बचपन से ही stickers कलेक्ट करना बहुत पसंद है, तो मैंने आज सोचा क्यों ना मैं खुद से ही stickers बनाऊँ। पर उससे पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलो आप stickers बनाते हैं।
स्टिकर बनाने के लिए पहले मैं stickers के डिज़ाइन की एक रफ स्केच बनाऊंगी और उसके लिए मैंने एक वाइट शीट लिया है और स्केच बनाने के लिए मैं ये नॉर्मल सी एच बी पेंसिल यूज़ करूँगी। तो चलो जल्दी से आप सारे stickers की रफ स्केच बना लेते हैं। फर्स्ट मैं एक बटरफ्लाई को ड्रॉ कर रही हूँ क्योंकि यार मुझे बटरफ्लाइज बहुत अच्छे लगते हैं और stickers भी। और आज मैं जो भी stickers बनाऊंगी मैं ये ध्यान रखूंगी कि वो सारे क्यूट ही बने। और stickers की क्यूटनेस को ध्यान रखते हुए अब मैं मेरी सेकंड स्टिकर को डिज़ाइन कर रही हूँ। और सेकंड स्टिकर के लिए मैं बना रही हूँ एक फ्लेमिंगो। अब मैं ड्रॉ कर रही हूँ एक यूनिकॉर्न जो कि मुझे बहुत पसंद है। यार यूनिकॉर्न और किस किस को पसंद है कमेंट करके बताओ। अब मैं बना रही हूँ एक प्यारा सा कैमरा। बाद में मैंने और दो stickers भी ऐड किए थे, वो आपको आगे पता चलेगा। फिलहाल आप स्केच को कंप्लीट करके इसको आउटलाइन कर लेते हैं। और आउटलाइन को बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगी ये पाँच रुपये का पेन। ये पेन तो आपको याद ही होगा क्योंकि इससे मैंने लास्ट वाली डूडल आर्ट वर्क भी बनाई थी।
अरे वो वाली पेन जिसको मैंने मेरे भाई से छीन लिया था।
हाँ वही तो, उसी से मैं अब एक एक करके सारे डिज़ाइंस के आउटलाइन कर लूँगी। यार मुझे स्टार्टिंग से ही बटरफ्लाई सबसे प्यारी लग रही थी, पर अब मुझे फ्लेमिंगो सबसे अच्छी लगने लगी। तो आप बताओ आपको कौन सी डिज़ाइन पसंद आ रही है। चलो आउटलाइन तो हो गया, अब तो इसमें कलर करना पड़ेगा। और कलर करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वही मेरा एक लौता वाटर कलर केक, क्योंकि यार ये मेरी फेवरेट है। बाय the way ये कैमलिन का एटीन शेड्स वाला वाटर कलर केक है, इसे आप एक बार परचेज कर लो तो ये सालों चल जाएगा। तो यार अब मैं फटाफट से इसी पैलेट में से रेड और ब्लू कलर को मिक्स करके पर्पल कलर बना लेती हूँ और इससे मैं मेरी बटरफ्लाई को कलर करूँगी। मैं तो यार वाटर कलर्स को यूज़ कर रही हूँ, पर अगर आपके पास स्केच पेन है तो आप स्केच पेन्स को यूज़ करके भी कलर कर सकते हो। और ये भी ज़रूरी नहीं कि आप पर्पल कलर ही करो, आपको जो भी कलर पसंद है आप वो कलर कर सकते हो। अब मैं जल्दी से विंग्स के बॉर्डर पे ब्लैक कलर करके फर्स्ट स्टिकर को कंप्लीट कर लूँगी। और हाँ, कॉर्नर पे मैंने स्पार्कल्स भी ऐड किए थे। अब चलते हैं हमारी सेकंड स्टिकर की तरफ, यानी कि फ्लेमिंगो की तरफ। और इस पे तो यार मैं पिंक कलर को ही करने वाली हूँ, क्योंकि अगर मैं गलती से भी कोई और कलर चूज़ करती तो शायद मुझे फ्लेमिंगो का श्राप लगता। अब मैं बकवास को थोड़ा कम करूँगी और पेंटिंग पे ध्यान दूंगी। बाय the way अब मैं एक प्यारा सा ग्रीन कलर से इन पत्तों को कलर कर रही हूँ। अब मैं अतरंगी रंगों से मेरी यूनिकॉर्न को भी कलर कर लेती हूँ। लाइक इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ pink, purple, blue and yellow. By the way आपका फेवरेट कलर कौन सी है कमेंट करके बताओ। और यार लास्ट में मैंने एक पर्पल हार्ट को भी ऐड किया है क्योंकि ये मेरी यूनिकॉर्न को बहुत पसंद है।
यूनिकॉर्न को बहुत पसंद है या तुम्हें बहुत पसंद है?
हाँ वैसे बात तो सही है। अब चलो बकवास बंद करते हुए हमारी फोर्थ स्टिकर को कलर करना स्टार्ट करते हैं।
और इस कैमरे पे भी मैं ग्रीन कलर कर रही हूँ। अब मैं एक और स्टिकर बनाऊंगी और उसके लिए मैंने बैकग्राउंड पे पिंक कलर किया है और उसके ऊपर लिख दिया है गुड वाइब्स। अब मैं ऐड कर रही हूँ कुछ डिटेलिंग्स और छोटे छोटे हार्ट्स। तो बस हमारा ये वाली stickers भी बिल्कुल रेडी है। तो अब चलते हैं हमारी लास्ट स्टिकर की तरफ, जो कि है एक कपकेक। यार क्यूट stickers बनाई जा रही है और एक कपकेक ना बनाऊं ऐसा हो सकता है क्या? तो अब मैं एक कपकेक बनाऊंगी, वो भी अतरंगी कलर्स के साथ। तो चलो हमारा सारा stickers के डिज़ाइन बनके तैयार है। अब इनको कट करना पड़ेगा, तो मैं इनको एक सीज़र की हेल्प से कट कर लूँगी। पहले मैं सबको ऐसे अलग अलग करके काट रही हूँ ताकि हम जब बॉर्डर्स को कट करें तब आसानी हो। अब सबको अलग करने के बाद एक एक करके मैं सबको स्टिकर की शेप में कट कर लूँगी। मतलब ये देखो, मैं जब इनको कट कर रही हूँ तब मैं साइड में से थोड़ी सी वाइट एरिया छोड़ छोड़ के कट कर रही हूँ। अब यार इनको कट करने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ही, पर इनकी कटिंग अच्छी होनी चाहिए वरना पूरा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। जब तक मैं इन stickers को कट कर रही हूँ तब तक आप कमेंट करके ये बताओ क्या मैं इन D I Y stickers का सेकेंड पार्ट बनाऊँ। तो मैंने सबको कट कर लिया है। अब मैं एक मोटी वाली सेलो टेप लूँगी और थोड़ी देर स्ट्रगल करूँगी इसके कॉर्नर्स को निकालने में।
Two thousand years later.
अब मैं टेप की स्टिकी साइड को फ्रंट पे रख के उसके ऊपर एक एक करके सारे stickers को पेस्ट करूँगी। Then उसके ऊपर एक और टेप को पेस्ट करूँगी। इससे हमारी stickers की लैमिनेशन भी हो गई और ये बिल्कुल वाटरप्रूफ भी बन गई, और तो और इनको एक ग्लॉसी फिनिश भी मिल गया। अब मैं टेप लगाने के वक्त जो एक्स्ट्रा पार्ट्स रह गया था उन पार्ट्स को कट कर रही हूँ। हमारी सारी stickers बनके एकदम तैयार है। आप कमेंट करके बताओ कि आपको कौन सी स्टिकर सबसे अच्छी लगी। मुझे तो फ्लेमिंगो वाली सबसे अच्छी लग रही है। चलो अब इन stickers को एक फ़ोन के कवर के ऊपर लगा के देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। यार मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।